अब ये फिलॉसफी का काम ऐसा है कि फिलॉसफी बड़ा विशाल विषय है। अभी तो हम सनातन धर्म की पुस्तकों का, सनातन धर्म के ग्रंथों का ही अध्ययन कर रहे हैं इतने दिनों से। कितने ग्रंथ हैं सनातन धर्म के, ये अभी तक समाप्त होने में नहीं आ रहे। अब हम इसमें कुछ फिलॉसफी की कुछ किताबें लेते हैं। फिलॉसफी की किताबें जो हैं आज अंग्रेज़ी में भी और हिंदी में भी बड़ी अच्छी किताबें उपलब्ध हैं। राधा कृष्णन की किताब जो है हिस्ट्री ऑफ इंडियन फिलॉसफी, वो दोनों भाषाओं में उपलब्ध है। हिंदी में पढ़, हिंदी में भी आ गई है वो और इंग्लिश में भी आ गई है, दो वॉल्यूम में है। इसी तरह से जे एन सिन्हा की किताब है। जे एन सिन्हा की किताब जो ओरिजिनल है, जो कलकत्ता से छपी थी, वो पाँच वॉल्यूम में है और अंग्रेज़ी में है। अब इस किताब को इन्होंने दिल्ली से छापा है और दिल्ली से छापा है तो तीन खंडों में छापा है। बहुत विस्तार से उन्होंने वर्णन किया है और बहुत विस्तार से वर्णन करने के बाद उन्होंने रेफरेंसेस बहुत सारे दिए हैं, बड़े रेफरेंसेस कोट किए हैं। जितने रेफरेंसेस जे एन सिन्हा की किताब में है, इतने किसी भी किताब में नहीं हैं। तो जे एन सिन्हा की किताब ये दिल्ली से छपी है। उसके बाद S N Das Gupta, S N Das Gupta की किताब पाँच वॉल्यूम में है। ये ओरिजिनल तो छपी थी कलकत्ता से, वो अंग्रेज़ी में थी, लेकिन इसको राजस्थान साहित्य एकेडमी ने इन पांचों वॉल्यूम को हिंदी में छाप दिया है। अगर हिंदी में पढ़ना चाहें फिलॉसफी तो हम राजस्थान से या दिल्ली में हिंदी की किताबें जहाँ मिलती हैं वहाँ से ले सकते हैं। और अगर हम अंग्रेज़ी में चढ़ना पढ़ना चाहें तो एस एन दास गुप्ता की किताब है, कलकत्ता की भी वहीं मिल जाएगी दिल्ली में किसी फिलॉसफी की दुकान से। उसके बाद लखनऊ यूनिवर्सिटी के हेड हैं थे एन के देवराज। देवराज की किताब उन लोगों के लिए जो बिगिनर हैं उनको समझाने के लिए बहुत अच्छी किताब है। इसी तरह से हरियाणा की किताब है, इंग्लिश में है, देवराज की किताब भी दोनों में है, हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है। तो फ़िलॉसफी की जो ऐसी किताबें हैं, जो आरंभिक किताबें हैं, वो तो इतनी ही हैं। बाकी डिटेल्ड किताबें तो बहुत ज़्यादा बड़ा इतिहास है। वेदांत पर ही इतना लिखा हुआ है, न्याय पर बहुत लिखा हुआ है, न्याय और नव्य न्याय। और बौद्ध दर्शन पर तो विदेशों में इतने साहित्य लिखा गया है, वो बाद में जब एडवांस स्टेज में पहुंच जाएं तब हम उनका वर्णन करेंगे। लेकिन अभी तो हम इन्हीं किताबों का हमने, यानी जे एन सिन्हा की किताब, एस एन दास गुप्ता की किताब, राधा कृष्णन की किताब, इनकी एम हरियाणा की किताब, एन के देवराज की किताब, ये किताबें फ़िलॉसफी की ये दिल्ली में मिल सकती हैं। ये चौखम्बा वालों के यहाँ सारी किताबें मिल जाती हैं, बाकी तो एक एक दुकान पे ढूंढनी पड़ेंगी। चौखम्बा वालों ने सारी किताबें अपने यहाँ रखी हुई हैं, वहाँ से ले सकते हैं। बाकी फ़िलॉसफी की किताबें नई सड़क पर भी कई दुकानें मिल जाती हैं, तो ये किताबें आपको ऐसी जगह से मिल जाएंगी। ये आरंभिक किताबें हैं जिनको पढ़ करके आपको पता लगेगा कि फ़िलॉसफी, भारतीय फ़िलॉसफी क्या है। उसके बाद फिर आप डिटेल्ड में बहुत सारा पढ़ेंगे तो बहुत बड़ा साहित्य है। अभी हम साहित्य को, सनातन धर्म के साहित्य को अभी तक हम ख़त्म नहीं कर पाए, कितना लंबा साहित्य है। अभी गीता चल रही है और गीता के बाद हम ख़त्म ही कर देंगे और छोटे मोटे साहित्य नहीं लेंगे, तो इसलिए बाद में तो बड़ा लंबा साहित्य होगा, उसको देखेंगे।